Hare Krishna. अगर एक शब्द में हमें चैतन्य महाप्रभु के जीवन एवं मानव मात्र के लिए उनके द्वारा किए गए महान कार्यों को व्यक्त करना हो तो वह शब्द है प्रेम। चैतन्य महाप्रभु के जीवन में कृष्ण प्रेम ही सबसे प्रधान वस्तु है। उनका जीवन ही कृष्णमय था तथा वे स्वयं ही भगवान श्री कृष्ण के प्रेमावतार हैं। बाल्यकाल से ही उन्होंने कई ऐश्वर्य प्रदर्शित किए। उनके इन्हीं ऐश्वर्यों तथा लीलाओं को अत्यंत मनोहारी ढंग से हम सबके समक्ष प्रस्तुत करेंगे श्रीमान श्यामानंद गौर प्रभु जी। हमारे वक्ता श्रीमान श्यामानंद गौर प्रभु जी सन उन्नीस सौ पचानवे में अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के संपर्क में आए। उससे पूर्व वे मुंबई की एक कंपनी में प्रोजेक्ट मैनेजर के पद पर कार्यरत थे। सन उन्नीस सौ निन्यानवे में पूना इस्कॉन में उन्होंने आजीवन ब्रह्मचर्य आश्रम स्वीकार किया तथा लगभग बीस वर्षों से वे वहां पर अपनी सेवाएं प्रदान कर रहे हैं। श्रीमान श्यामानंद गौर प्रभु जी अंतर्राष्ट्रीय कृष्ण भावनामृत संघ के संस्थापकाचार्य भक्ति वेदांत स्वामी श्रील प्रभुपाद के प्रिय शिष्य परम पूज्य गोपाल कृष्ण महाराज के दीक्षा प्राप्त शिष्य हैं तथा लगभग चार वर्षों से वे संपूर्ण भारतवर्ष में कृष्ण भावनामृत का प्रचार कर रहे हैं। तो आइए श्रवण करते हैं चैतन्य महाप्रभु की अद्भुत लीलाएं श्रीमान श्यामानंद गौर प्रभु जी के श्रीमुख से। धन्यवाद। हरे कृष्ण।
हरे कृष्ण। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्निमीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूप कदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकम्। आज मैं एक विशेष व्यक्ति के बारे में बोलना चाहता हूँ, जिनके नाम श्री कृष्ण चैतन्य है। पाँच सौ साल पहले उन्होंने इस धराधाम पर प्रकट हुए थे। मायापुर गांव का नाम था। उनकी माता पिता शशि माता के नाम पे जाना जाता है। उनके पिताजी जगन्नाथ मिश्र के नाम पे जाना जाते हैं। नदिया डिस्ट्रिक्ट, मायापुर गांव, कलकत्ता, पश्चिम बंग, इसी स्थान पर उनकी प्रकट हुआ और उन्होंने धराधाम पर अड़तालीस साल तक काम उन्होंने अपनी लीला प्रकट किया। उसके बाद इसी धराधाम छोड़कर गोलोक वृंदावन उनकी जो स्थान होता है वहाँ पर वो चले गए। उनकी नाम था श्री कृष्ण चैतन्य, जो उनकी गुरु के द्वारा प्राप्त हुआ था। ये जो श्री कृष्ण चैतन्य नाम है, आ, आम आदमी के लिए समझना बहुत कठिन है। ये उनकी गुरु की दिया हुआ लिखित नाम था जो श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु के रूप में विवेचित हुए। जब भगवान के यहाँ पर प्रकट होता है, उनके साथ साथ उनकी पार्षदों को भी प्रकट होता है और उनकी लीला लिखने के लिए व्यासदेव भी स्वयं यहाँ पर प्रकट थे, जिनके नाम था वृंदावन दास ठाकुर, जो स्वयं व्यासदेव जी थे। पिछले दिनों में जो व्यासदेव भगवान कृष्ण की लीला की वर्णना किए थे, वही स्वयं व्यासदेव भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु की लीला को रचना करने के लिए वृंदावन दास ठाकुर नाम के रूप में मामागछी गांव में प्रकट हुए। वो भी कलकत्ता नदिया डिस्ट्रिक्ट में है। उन्होंने इस प्रकार कहा कि कृष्ण लीला भागवते कहे वेद व्यास, चैतन्य लीलार व्यास वृंदावन दास। जाओ भागवत पढ़ो वैष्णवेर स्थाने, एकांत आश्रय कर चैतन्य चरणे। वृंदावन दास कैला चैतन्य मंगल, याहार श्रवणे नाश सर्व अमंगल। पहले पंक्ति में बताते हैं कि जिस प्रकार भगवान कृष्ण की लीलाएं व्यासदेव ने वर्णना किया था, उस प्रकार वही व्यासदेव वृंदावन दास के नाम पर आकर भगवान चैतन्य महाप्रभु की लीलाएं वर्णना किए। द्वितीय पंक्ति में बताते हैं कि आ, कोई व्यक्ति उनकी कथाएं सुनता है, भगवान की लीलाएं सुनता है, उनकी सारे अमंगल नष्ट हो जाता है। तृतीय पंक्ति में बताते हैं कि केवल व्यक्ति को ऐसा व्यक्ति से भगवान की कथा सुनना चाहिए जिससे उसकी मंगल हो, नहीं तो हम ऐसा कितना भी सुनते रहेंगे हमारे समय व्यर्थ होगा, हमें कुछ लाभ नहीं होगा। तो उसकी क्या लाभ है ऐसा व्यक्ति से सुनने से। इसलिए वृंदावन दास ठाकुर बोल रहे हैं कि आप ऐसे व्यक्ति से सुनिए जो परंपरा में हो या जो वैष्णव हो।
तो एक बार भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु, उनकी बचपन का नाम था निमाई, और पंद्रह साल की उम्र से ही उन्होंने हरिनाम संकीर्तन करना प्रारंभ किया बंगाल से या मायापुर गांव से। तो सारे नवद्वीप नवद्वीप या नदिया डिस्ट्रिक्ट में हर समय अपनी पार्षदों के साथ जाया करते थे संकीर्तन करने के लिए, और हर गांव, हर गली, हर स्थान पर उन्होंने नाम संकीर्तन किया पंद्रह से लेकर छब्बीस साल तक, जब तक उन्होंने अपनी घर अपने माता पिता के साथ रह रहे थे। उस समय में एक गांव था, इस गांव के नाम गोपापल्ली नाम पे जाना जाता है, या और एक गांव उनके नाम हुआ था, बाद में गांव का नाम परिवर्तन हो गया गौरदह। गौरदह मतलब दह मतलब एक सरोवर है जहाँ पे आ, बहुत मात्रा में पानी रहता है, और गोपपल्ली मतलब जहाँ पे ग्वाला रहते हैं, पल्ली मतलब गांव होता है। इस प्रकार गोपपल्ली गांव में उनके एक सखा था जिनके नाम था रामदास। रामदास ने एक बार भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु को अपने गांव बुलाए, कहा कि हमारे गांव में नाम संकीर्तन करना है। नाम संकीर्तन करने की वजह से आ, सब गांव की जो अनर्थ है, अमंगल है, दूर हो सकता है, इसलिए आप हमारे गांव में आइए और नाम संकीर्तन कीजिए। भगवान को ये नहीं पता था कि उनकी गांव में क्या घटना हुआ था या वो किसके लिए बुला रहे थे। गोपपल्ली गांव में एक सरोवर था, उस सरोवर में एक मगरमच्छ रहा करता था पिछले युगों से, और उस गांव की बहुत सारे जानवर को खा लिया था, जैसे गाय, बछड़ा और थोड़े मनुष्य जो बच्चे लोग भी उन्होंने आ, खा लिया था। जिसकी वजह से गोपपल्ली गांव की जो लोग थे आ, उस उस सरोवर में स्नान करने के लिए जाते नहीं थे, उसी रास्ता से जाना बंद कर दिए थे। और रामदास ने एक बार जब चैतन्य महाप्रभु उस गांव में बुलाया, चैतन्य महाप्रभु अपनी पार्षदों के साथ, हजारों पार्षदों के साथ वहाँ पर आए, तो उसी स्थान पर भगवान का स्वागत हुआ। रामदास ने सभी भक्तों को चंदन और फूल की हार से स्वागत किया। उसके बाद भगवान चैतन्य महाप्रभु की चरण चरण वंदना की और कहा कि यहाँ से नाम संकीर्तन प्रारंभ करना है। तो भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु जो निमाई के रूप में थे, उन्होंने कहा ये तो सरोवर है, ये तो ये तो गांव की गांव से बाहर है, यहाँ पर करने से क्या लाभ है। तो रामदास ने बताया यहाँ पर एक मगरमच्छ है जो बहुत दिन से यहाँ रह रहा है और गांव की बहुत सारे लोगों को उन्होंने निगल लिया और बहुत सारे जानवर को भी खा लिया। आप आ, बहुत पुण्यात्मा हो, आप भगवान के अवतार हो, आप यहाँ पर नाम संकीर्तन कीजिए, हो सकता है आपके नाम संकीर्तन से उसकी उद्धार हो जाएगा। यहाँ इस प्रकार सुनकर भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु वहाँ पर कीर्तन करना प्रारंभ किए। हजार लोगों के साथ जब भगवान कीर्तन कर रहे थे, ज़मीन बहुत धड़कने लगा और जो मगरमच्छ था देखा कि यहाँ पर ऐसा क्या हो रहा है कि ज़मीन हिल रहा है। तो मगरमच्छ धीरे धीरे जब देखने के लिए आए कि यहाँ पर क्या हो रहा है, सरोवर की चारों ओर भक्त सारे भक्त लोगों ने खड़े थे, उनके साथ मृदंग करताल और वाद्य के साथ जोर से हरिनाम का जाप कर रहे थे और जोर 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 से भगवान का नाम का कीर्तन कर रहे थे। वो कीर्तन की ध्वनि से मगरमच्छ घबरा गया, कहा कि ये लोग यहाँ पर आके क्यों कीर्तन कर रहे हैं। तो यहाँ सो सुनने के लिए धीरे धीरे मगरमच्छ बाहर आया और गांव वाले कि वहाँ पर भी बहुत सारे लोग में इकट्ठा हो गए थे देखने के लिए कि यहाँ पर क्या हो रहा है। मगरमच्छ धीरे जब धीरे धीरे बाहर आया, पानी से निकलकर उन्होंने जहाँ पर कीर्तन की मुख्य टोली थी वहाँ पर आए आया और भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु की चरण कमल के पास आया। उस समय में लोगों को लगा अभी ये जो मगरमच्छ है इनको खा लेगा, इतनी सुंदर व्यक्ति है, इतनी सुंदर कीर्तन करते हैं, इनको खा लेने से हमारे क्या लाभ होगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जब मगरमच्छ ने भगवान श्री चैतन्य महाप्रभु की चरण कमल के पास आया, अपनी सर झुकाया और भगवान चैतन्य महाप्रभु जो निमाई के रूप में थे, पंद्रह साल की उम्र था, उस समय उन्होंने अपनी चरण कमल को मगरमच्छ की सर पर रख दिया और अचानक वो मगरमच्छ एक गंधर्व रूप में परिणत हो गया, परिवर्तित हो गया। बहुत ही सुंदर शरीर था और भगवान की स्तुति करने लगा कि प्रभु आप कली युग में आ, प्रकट हुए हैं पतितों को उद्धार करने के लिए। और बहुत स्तुति करने के बाद में भगवान ने पूछा, आप तो एक गंधर्व लगते हो, आप कोई देवता लगते हो, अचानक आपकी शरीर आप मगरमच्छ क्यों बन गए? तो उस मगरमच्छ जिन्होंने अभी गंधर्व बन गया था, उनने इस प्रकार कहा, पिछले दिनों में स्वर्गलोक में एक सभा हुआ था जिसमें कई सारे गंधर्व लोगों को बुलाया गया था। उसमें मैं भी एक गंधर्व था, मेरा नाम विद्याधर था और मेरा सौंदर्य बहुत अच्छा था, मेरे शरीर की सौंदर्य बहुत अच्छा था और मैं अच्छी गाता था। और मेरे एक हॉबी था कि साधु लोगों को मैं थोड़ा मज़ा करता था। तो स्वर्गलोक में जब सभा होने की समय आया, उससे पहले मैं मंदाकिनी नदी में स्नान करने के लिए गया, जहाँ पर दुर्वासा मुनि वहाँ पर आए थे, वो स्नान कर रहे थे। और एक पेड़ के नीचे विश्राम करने के लिए जब उन्होंने बैठे, धीरे से उनकी उनको नींद आया और नींद में वो आँख बंद कर दिए और नींद ले रहे थे। उतना में मैं धीरे से गया, उनकी चोटी को काट लिया। जैसे चोटी को काट लिया, वो तुरंत जग गए और कहा, बोला मूर्ख, साधु के साथ इस प्रकार दुर्व्यवहार करते हो, इतना तुम्हारी साहस। तुमने श्राप दे दिया, मुझे श्राप दिया कि जाओ तुम मगरमच्छ बन जाओ। तब मैंने उनकी चरण कमल पर गिर पड़ा और कहा कि प्रभु, इस मगरमच्छ के शरीर से मैं कब उद्धार हो जाऊंगा? उन्होंने कहा, कली युग में भगवान कृष्ण एक विशेष अवतार लेंगे, जिनकी नाम श्री कृष्ण चैतन्य महाप्रभु होगा, वो आपकी उद्धार करेंगे। तो फिर से मैं पूछा, ये भगवान कृष्ण चैतन्य महाप्रभु रूप में आएंगे, ये मैं कैसा जान सकता हूँ कि वो चैतन्य महाप्रभु है? तो ऋषि ने कहा कि जिस स्थान पर आपकी जन्म होगा, जिस सरोवर में, उसी सरोवर में हजारों संख्या में लोग आएंगे और जोर जोर से नाम कीर्तन करेंगे और ऐसा लगे कि भूकंप हो रहा है, तब समझना कि वही व्यक्ति जो है श्री कृष्ण चैतन्य है, आपको उद्धार करने के लिए आए हैं। और जब वो आपकी सर पर उनकी चरण कमल रख लेंगे तब आपकी उद्धार हो जाएगा। इस प्रकार कहते हुए साधु महात्मा चले गए और मेरे शरीर मगरमच्छ का हो गया। इसी स्थान पर आके मैं जन्म लिया। ये बहुत दिनों पहले से इस सरोवर में रहा करता था और यहाँ पर जो भी जानवर जाता था और गांव वाले जाते थे, बच्चे जाते थे, उनको मैं खा लेता था। इसकी वजह से ये गांव वाले यहाँ आना बंद कर दिया और मुझे काफ़ी दिनों से कुछ खाने के लिए नहीं मिल रहा था और अचानक आप यहाँ पर आके पहुँचे और आप ज़ोर ज़ोर से भगवान का नाम का कीर्तन करने लगे। जब कीर्तन करने लगे, मुझे पिछले दिनों की याद आया तो दुर्वासा मुनि ने मुझे कहा था कि हज़ार संख्या में लोग आके जब आपकी सरोवर के पास कीर्तन करेंगे, भगवान का नाम का कीर्तन करेंगे, तब आपको लगे कि कोई भूकंप आ रहा है। उसी समय आप जान लेना कि जो व्यक्ति गाता होगा, भाव विभोर होकर हरि नाम का उच्चारण करता होगा, उसी व्यक्ति का नाम होगा श्री कृष्ण चैतन्य। और उन्होंने आपकी चरण आपकी उनकी चरण कमल अगर आपकी सर पे रख दे तो आपका उद्धार हो जाएगा। ऐसा समझकर मैंने धीरे धीरे ऊपर आया और आप स्वयं भगवान हो, उसमें कोई भी संदेह नहीं, क्योंकि मैं मगरमच्छ के शरीर में था। आपकी चरण कमल स्पर्श होने की बात मेरा शरीर एक गंधर्व में परिणत हो गया। इसीलिए उसमें कोई संशय नहीं कि आप भगवान नहीं हो, आप स्वयं भगवान हो और मनुष्य शरीर में आप यहाँ पर लीला करने के लिए आए हैं। और आपकी मैं कृतज्ञ हूँ, आपने मुझे मगरमच्छ की शरीर से आपने उद्धार कर दिया। इतना कहकर उन्होंने भगवान की परिक्रमा की, भगवान की स्तुति की। उसके बाद गंधर्व होने के कारण उनकी शरीर अलग प्रकार का होता है जो उड़ सकते हैं, और उड़ उड़ते हुए उन्होंने अपने स्थान चला गया। इसके बाद राम जो रामदास था अपने घर लेके गया और भगवान को बहुत ठीक तरह से खिलाया और सारे गांव में उन्होंने कीर्तन करवाया और भगवान की वंदना की और भगवान को बहुत प्रेम के साथ उन्होंने अपने गांव में सबके साथ मिलकर उन्होंने कीर्तन किए। उसके बाद फिर भगवान वहाँ से अपने घर चले आए। इस प्रकार यहाँ पर कहा जाता है, ऐसा कोई मनुष्य होने से इस प्रकार के अद्भुत कार्य नहीं कर सकता है। भगवान की कई सारे ऐसी लीलाएं हैं जो आ, मनुष्य की जो विचार होता है, बुद्धि होता है, उस बुद्धि से ऊपर होता है। मनुष्य अपनी सीमित बुद्धि के माध्यम से भगवान की अद्भुत कार्यों का कल्पना नहीं कर सकता। अगर कोई व्यक्ति इस अद्भुत कार्य होता है, इसके पीछे जान लेना चाहिए कि ये व्यक्ति जो है ये मनुष्य नहीं है, ये स्वयं भगवान है। एक बार कोई व्यक्ति, उनके नाम निमाई था। इसके बाद जब आ, उनकी दीक्षा हुआ, पहले दीक्षा उनकी हुआ था गया में, ईश्वरपुरी से पहले उनकी गुरुजी थे और उनके नाम था चैतन्य। इसके बाद जब उन्होंने छब्बीस साल उम्र में संन्यास दीक्षा लिया तो उनके नाम हो गया श्री कृष्ण चैतन्य। तो उन्होंने छब्बीस साल की उम्र में घर त्याग कर जब आ, हरि नाम का प्रचार करने के लिए, धर्म प्रचार करने के लिए वहाँ बंगाल से उड़ीसा आ रहे थे, उस समय एक बहुत अद्भुत घटना हुआ। ये तो हमारी कल्पना से बाहर है। पिछले युगों में एक फल वाली आई थी, भगवान नंद नंद महाराज की कोर्ट यार्ड पर तो फल बेचने के लिए आई थी। और भगवान कृष्ण तब तो बहुत ही दो साल के या तीन साल के होंगे, तो उनको फल खाना इच्छा हुआ। लेकिन पिछले दिनों में जब कोई व्यक्ति फल देता था उसकी आ, उनको आमा आ, उनकी जो आ, पैसा था, उनकी जो मूल्य था, उसको चुकाने के लिए पहले धान्य देना होता था। तो भगवान कृष्ण ने देखा उनके पास तो कुछ है ही नहीं, उन्होंने कुछ धान्य लेके फल वाले के पास गई आ, फल वाले के पास गए और जाते जाने जाते समय में उनकी हाथ की जो धान्य था सब नीचे गिर गया और हाथ खाली था। फल वाले ने भगवान के उत्साह को देखा, भगवान के सुंदर को देखा, उससे वो मोहित होकर उन्होंने भगवान के हाथ में जितने हाथ में भर सकता है उतने फल दे दिया। और फल देने के बाद कहा कि सुंदर इतनी बच्चा इतनी सुंदर है, जाने दो, मैं भगवान को उतना दान दे दिया। जैसे इस प्रकार फल वाले ने सोचा, उनकी जो बास्केट था, उनकी जो आ, आ, बास्केट था जहाँ पे फल लाई थी वो वो बास्केट सोने चांदी डायमंड में भर गया था। इस प्रकार भगवान चैतन्य महाप्रभु संन्यास दीक्षा लेने के बाद बंगाल से होकर उन्होंने जा रहे थे उड़ीसा जगन्नाथपुरी। उस समय में जब पुरी जा रहे थे तो उनके पीछे बहुत सारे भक्त नाम कीर्तन हुए करके आ रहे थे। लेकिन भगवान चैतन्य महाप्रभु जब उनकी दीक्षा हुआ था, वो भगवान के नाम लेने के लिए पागल की तरह बोल रहे थे और दौड़ रहे थे और जोर जोर से हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस प्रकार नाम के उच्चारण करते हुए भगवान आगे आगे जा रहे थे और उनकी सारे भक्त उनके पीछे बहु मात्रा में आ रहे थे। तो धूप की समय था, एक उनको बहुत प्यास लगा, तो रास्ता में देखा कि कहाँ पर पानी हो, पानी तो था नहीं, लेकिन उन्होंने देखा कि एक छाछ बेचने वाली स्त्री वो बैठी थी और उनकी मट मटका लेके बैठी थी और गरीब थी बेचारी। उन्होंने रास्ता पर जाने वाले व्यक्ति से छाछ बेचती थी, उस पैसा से उसकी परिवार चलता था। तो भगवान चैतन्य महाप्रभु उनके पास पहुँचे, कहा कि पीने के लिए आपके पास कुछ है? तो छाछ बेचने वाली स्त्री ने कहा, मेरे पास मटका में यही पीने के लिए है, आप चाहे तो आप पी सकते हो, लेकिन आपको कुछ पैसा देना होगा जिसमें मेरे परिवार उसमें आ, परिवार के भरण पोषण होगा। तो भगवान ने कहा हाँ क्यों नहीं, मैं दूंगा पैसा। तो कहा कि आपको कितने छाछ चाहिए? तो भगवान ने कहा मुझे पूरे मटके छाछ दे दो। तो छाछ बेचने वाली स्त्री ने सोचा अगर इन्होंने पूरे छाछ पी लिया तो आज सारे दिन की आमदनी एक एक व्यक्ति से हो जाएगा। इस यह इस प्रकार सोचकर उन्होंने छाछ की मटका थी भगवान के हाथ में दे दिया और भगवान ने पूरे छाछ पी ली। और जब मटका वापस दिया, छाछ वाले ने पूछा आप कुछ मुझे धन दीजिए, आपने जो छाछ पिया। चैतन्य महाप्रभु सन्यासी थे और उनके पास तो धन था नहीं, तो उन्होंने कहा मेरे पास धन नहीं है, लेकिन पीछे से मेरे भक्त आ रहे हैं, आप देख रहे हो कि कितनी जोर से आवाज़ आ रही है हरे कृष्णा महामंत्र का, हरि नाम का। तो वो लोग जब यहाँ पर आएंगे उनको पूछना कि आपकी कोई गुरुजी यहाँ आगे गए हरि नाम लेते हुए, उन्होंने मेरे छाछ पी लिया लेकिन उन्होंने पैसा नहीं दिया, कहा कि आप उन्होंने आप लोग उनकी पैसे दोगे तब वो लोग आपको बहुत सारे पैसे दे देंगे। इतना सोचकर आ, भगवान ने <clears throat> इस प्रकार कहा और वहाँ से चल पड़े। तो छाछ बेचने वाली जो स्त्री थी वो इस प्रकार सोचा कि जाने दो, ये तो सन्यासी बहुत ही सुंदर है और बहुत ही मीठा बोलने वाला व्यक्ति है, मेरे छाछ पी लिया, साधु है, महात्मा है, एक दिन के लिए मैं इस छाछ को मैंने उनको दान कर दिया। इस प्रकार कहते हुए उन्होंने आ, उस छाछ को अपनी मेहनत को भगवान को दान कर दिया। ऐसा सोचते हुए मटका उठाया और अपने घर जाने लगा। जब मटका उठाया, देखा मटका बहुत भारी हो गया था, वो छाछ के ज़्यादा भारी हो गया था मटका। तो देखा कि अरे मटका तो अभी खाली हो गया था, सन्यासी ने मेरे मटका का छाछ पी लिया था, अब भारी कैसा हो गया। जब छाछ बेचने वाली लड़की आ औरत उन्होंने देखा कि मटके में क्या है, तो सोना चांदी और डायमंड से भरा हुआ था मटका। ये ज़्यादा समय नहीं हुआ है, पाँच सौ साल पहले की बात है। पिछली जो घटना मैंने बताया, भगवान कृष्णा ने जो आप फल वाली की जो आ, फल लिए थे, फल वाली खुशी से उनको दे दिया था, पिछले युगों का था। अभी जब एक घटना बता रहा हूँ ये पाँच सौ साल पहले का है। पाँच सौ साल पहले मतलब कोई ज़्यादा समय नहीं है। पाँच सौ साल पहले कोई कृष्णा भगवान यहाँ पर जब आए थे तो उन्होंने इस प्रकार लीलाएँ की। और आ, हमारे आचार्य लोगों ने ऐसा बताया कि कि, कि जो कृष्ण जो है वही कृष्ण यहाँ पर चैतन्य महाप्रभु की रूप पर उन्होंने कली युग में प्रकट हुआ और लीला किया। भक्ति विनोद ठाकुर महाशय इस प्रकार लिखते हैं कि ब्रजेंद्र नंदन जई सती सती सुत होइला सेई, बलराम होइल निताई, पापी तापी यश थिल हरि नामे उधारिल, तार साखी जगाई मधाई। ये तो भक्ति विनोद ठाकुर आचार्य हमारे लिखे। इसके पहले जो जो भागवत लिखा गया, व्यासदेव ने भागवत लिखा, उसमें लिखा कि ये जो व्यक्ति जो है, नंद सूतो बोली जा रे वेद गुण गाय, श्री कृष्ण अवतीर्ण चैतन्य गोसाई। नंद सुतो बोली जा रे वेद गुण गाय, मतलब जो नंद महाराज के बेटा है जिनकी गुणगान वेद में लिखा गया है, नंद सुतो बोली जा रे वेद गुण गाय, श्री कृष्ण अवतीर्ण चैतन्य गोसाई। वही कृष्ण अवतरण हुआ, अवतीर्ण हुआ कली युग में, जिसके नाम था चैतन्य गोसाई। गोसाई मतलब वो गोस्वामी या सन्यासी है। कोई व्यक्ति जिसके बारे में उन्होंने लिखा आ कि उनकी आ, आ, उनकी लीलाएं लिख, लिखा जो व्यासदेव, उन्होंने इस प्रकार लिखा कि श्री कृष्ण अवतीर्ण चैतन्य गोसाई। ये जो चैतन्य महाप्रभु जो है, यही व्यक्ति स्वयं कृष्ण है। पिछले युगों में वो कृष्ण थे और इसी कली युग में उन्होंने भगवान की धर्म प्रचार करने, अपनी धर्म प्रचार करने के लिए यहाँ पर आए और उन्होंने बहुत सारे लीलाएं किया। उसमें से आपको मैंने कुछ लीलाएं बताया। पिछले पहले बताया था कि जो लोग ऐसा कृष्णा कविराज गोस्वामी या वृंदावन ठाकुर इस प्रकार लिखते कि वृंदावन दास कहिला चैतन्य मंगल, यहार श्रवण नाश सर्व अमंगल। जो व्यक्ति भगवान की ऐसी कथाएं सुनता है उसकी सारे अमंगल दूर हो जाता है और उसके साथ साथ वो आ, भगवान के प्रेम को प्राप्त कर सकता है। चैतन्य मंगल यह श्रवण सर्व अमंगल। और कहा कि जाओ भागवत पढ़ो वैष्णवेर स्थाने, एकांत आश्रय करो चैतन्य चरणे। कि आपको अगर भगवत की भगवत्ता की असली रस आस्वादन करना है, आप वैष्णव से सुनिए और अपने जीवन को सार्थक कीजिए। हरे कृष्ण।